हाँ तो बच्चों चलिए टेस्ट के लिए तैयार हैं ना आप लोग? मेरा पहला क्वेश्चन, सभी लोग अपना कॉपी पेन तैयार रखिए, वन से फिफ्टीन तक नंबर लिख लीजिए और हर क्वेश्चन का आंसर लिखते जाइए। आपको समय के अंदर आपको आंसर लिखना है और बाद में आप लोग बताएंगे कि कितने मार्क्स आपको मिले हैं, ठीक है। तो if we join the three dots which shape will we get, मतलब अगर ये तीनों डॉट्स को हम ज्वाइन करते हैं तो कौन सा शेप मिलेगा, उस शेप का नाम यहाँ पर लिखिए। आप लोगों ने शेप में क्या-क्या पढ़ लिया है, ये टू डी शेप और थ्री डी शेप के बारे में आपने जानकारी ली है, तो आप बताइए कि कौन सा शेप बनेगा। Okay, next second question, if we join the four dots which shape will we get. यदि इन चारों डॉट्स को हम ज्वाइन करते हैं तो कौन सा शेप फॉर्म होगा, आप उस शेप का नाम यहाँ पर लिखिए। Okay, next third question, if we put dots all around a coin. यदि मान लीजिए मैंने ये एक कॉइन रखा है और इसके चारों तरफ मैं डॉट लगाती हूँ, ठीक है, तो what shape will be formed, तब मैं कौन सा शेप बनाऊंगी या कौन सा शेप बनेगा, उस शेप का नाम यहाँ पर लिखिए आप। Okay, next fourth question, what number comes after number seven. Seven के बाद कौन सा नंबर आएगा, उस नंबर को यहाँ पर आप लिखिए आंसर के रूप में। आपको ऑप्शन दिया है एट, सिक्स और नाइन, सेलेक्ट करिए और यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन लिखिए। Next question, question number fifth, what is the number name for number eight. Eight का नंबर नेम लिखना है आपको, ठीक है। नंबर नेम आप लोगों ने वन से ट्वेंटी तक पढ़ लिया है। Question number six, what number comes before number fifteen. Fifteen के पहले कौन सा नंबर आता है, उसको आप यहाँ लिखिए। Write missing number nine gap eleven gap gap fourteen gap gap. आपको सारे फिलअप करने हैं तभी आपको वन मार्क्स मिलेगा। Next eighth question, there are some stars here. यहाँ पर आप काउंट कीजिए कितने स्टार है उसको यहाँ लिखिए, यहाँ काउंट कीजिए कितने स्टार है उसको लिखिए और इन दोनों का टोटल यहाँ लिखिए। Okay, eighth question. Ninth question, what is the number name for nineteen. Nineteen का नंबर नेम लिखिए। Next question number ten, what number comes between seventeen and nineteen. Seventeen और नाइनटीन के बीच में कौन सा नंबर आता है उसको लिखिए। Next Eleventh, ten plus what equals to fifteen. Ten में क्या प्लस करेंगे तो फिफ्टीन आएगा। Next, ten plus what equals to twenty. Ten में कितना प्लस करेंगे तो ट्वेंटी आएगा। Ten plus what equals to twelve. This is also similar question. Next, fourteen, dash plus six equals to sixteen and dash plus nine equals to nineteen. Okay, ये सारे पांचों क्वेश्चन एकदम सिमिलर है। Now, now the answer time. If we join the three dots the shape, हम तीनों डॉट्स को मिलाते हैं तो कौन सा शेप बनेगा? ये आपको दिख रहा है, ये बन रहा है एक ट्राइंगल। तो क्या है ट्राइंगल की spelling? T R I A N G L E, triangle. Okay, you have to write the correct spelling also. ठीक है, triangle. Next, if we join the four dots which shape will we get? अगर आप इन चारों डॉट को जोड़ते हैं, इन चारों डॉट को मिलाते हैं तो आप क्या बना रहे हैं? रेक्टेंगल, है ना। ये डॉट थोड़े दूर हैं ये दोनों, और इन दोनों की दूरी समान नहीं है, इसलिए रेक्टेंगल बन रहा है। तो correct option is rectangle, R E C T A N G L E. Okay, next third one, यहाँ पर हमने ये सिक्का लिया था, कॉइन लिया था। कॉइन के चारों तरफ अगर हम डॉट लगाते हैं और उन डॉट्स को मिलाते हैं तो कौन सा शेप बनेगा? ये बन रहा है आपका, ये बना आपका सर्कल। क्या बना? Circle, C I R C L E. Okay, next कौन सा नंबर आएगा सेवन के बाद? सिंपल एट। इसमें ऑप्शन नहीं भी देता तब भी आप एट लिख सकते थे। Next, what is the number name for number eight? What is the number name? E I G H T. This is the number name. What number comes before fifteen? Fifteen के पहले कौन सा नंबर आता है? फोर्टीन। अब यहाँ पर मिसिंग नंबर नाइन के बाद क्या आ गया? टेन, इलेवन के बाद ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन के बाद क्या आया? फिफ्टीन और सिक्सटीन। ओके, नेक्स्ट, सही आंसर पर एक एक मार्क्स अपने आप को देते जाइए। Next, how many stars here? One two three four five. तो यहाँ लिखिए फाइव, वन टू थ्री, यहाँ लिखिए थ्री और फाइव एंड थ्री कितना हो जाएगा? फाइव सिक्स सेवन एट। तो आएगा answer, correct answer is eight. Okay, What is the number name for 19? 19, N I N E T double E N, 19. Next, what number comes between 17 and 19? 17, 18, 19. 17 के बाद में आता है 18, 19 के पहले आता है 18. तो दोनों के बीच में कौन सा नंबर है? 18. ठीक है, नेक्स्ट अगला, ये सब सिमिलर क्वेश्चन है लेकिन एकदम फटाफट आपसे बनने चाहिए। 10 में क्या प्लस किए तो 15 आया, 10 में 5 प्लस किए, 10 में क्या प्लस किए तो 20 आया, 10 प्लस 10 इक्वल्स टू 20। 10 में कितना प्लस किए तो 12 आया, 10 में 2 प्लस किए तो 12 आया। और फिर किसमें 6 प्लस किए तो 16 आया। अब ये उल्टा कर दिया यहाँ पर, 6 प्लस किए, किसमें 6 प्लस किए, 10 में 6 प्लस किए तो 16 आ गया। और किसमें 9 प्लस किए तो 19 आया, ये भी आपको डायरेक्ट आ जाना चाहिए, 10 में 9 प्लस किए तो 19 आया। ठीक है, तो यहाँ पर आप बताइए मुझे कि 15 में से आपको कितने मार्क्स मिले, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। ओके, थैंक यू बच्चों।